आप लोग तो डायरेक्ट ही उसमें <laughs> सीधा इन्वॉल्वमेंट है।
इन्वॉल्व था।
हाँ।
चलिए बताइएगा हमें। शुरू। नमस्कार, मैं हूं रवि रंजन, आप देख रहे हैं Vimarsh Newslive. आज हम लोग इस फेसबुक लाइव से खास एक खास विषय पर चर्चा करने के लिए जुड़े हैं। हमारे दाहिनी तरफ आप देख रहे हैं फादर जोश के, उनका बहुत स्वागत Vimarsh news live dot com में। और हमारी बाएं तरफ आप देख रहे हैं प्रमुख शिक्षाविद सामाजिक कार्यकर्ता डेजी नारायण। प्रोफेसर डेजी नारायण सक्रिय सामाजिक कार्यकर्ता हैं और इस मतलब बिहार नहीं देश में उनको उनकी पहचान है, एक प्रमुख शिक्षाविद भी हैं। तो आज हम लोग फादर स्टेन स्वामी के देहांत के बाद राष्ट्र में जो बहस छिड़ी है हम लोग उस पर चर्चा कर रहे हैं। फादर स्टेन स्वामी के बारे में थोड़ी सी जानकारी आपको देते चलें। भीमा कोरेगांव मामले में उनको एन आई ए ने गिरफ्तार किया। उनके ऊपर आरोप लगाया गया कि वो एम सी सी के सक्रिय कार्यकर्ता हैं और उनके ऊपर आतंकवाद का एक तरह से उनको एक केस करके और उनको जेल में बंद रखा गया। दो हज़ार अठारह में वो एल्गार परिषद के कार्यक्रम में जो हिंसा भड़की थी और उसी के आरोप में उनको गिरफ्तार किया गया। उनके साथ सोलह लोगों को गिरफ्तार किया गया था। ये मुंबई में एक घटना घटी थी भीमा कोरेगांव में, और रांची से उनको दो हज़ार बीस में गिरफ्तार किया गया। फादर स्टेन स्वामी चाईबासा से जुड़े रहे, आदिवासियों के सवाल को हमेशा खड़ा करते रहे, मानवाधिकार को लेकर वो पूरी ज़िंदगी उन्होंने अपनी खपाई। और आप कहें कि चौरासी साल के एक बुजुर्ग आदमी को पहली बार देश में आतंकवाद के केस में फंसाकर और उनको जेल में रखा गया और आखिर समय तक उनको जमानत नहीं दी गई। आप बताइए कि छोटी सी बात है कि उनको स्ट्रॉ और अपना वो सीपर वो मांगते रहे कि उनका स्ट्रॉ और सीपर दे दिया जाए, लेकिन एन आई ए ने कहा कि ये झूठ बोल रहे हैं, इनके पास कोई स्ट्रॉ और सीपर नहीं था। तो ऐसी है, तो उस पर जो चर्चा छिड़ी है, फादर स्टेन स्वामी की मौत को आज हेमंत सोरेन झारखंड के मुख्यमंत्री ने ट्वीट करके केंद्र सरकार को इसका जिम्मेदार ठहराया और कहा कि केंद्र सरकार को इसकी जिम्मेदारी लेनी चाहिए। राहुल गांधी ने ट्वीट किया और उन्होंने कहा कि फादर स्टेन स्वामी मानवता के नाते भी और वो न्याय के हकदार थे, मानवता के हकदार थे, उनको ये न्याय मिलनी चाहिए थी। फिल्म अभिनेत्री स्वरा भास्कर ने तो यहाँ तक कह दिया कि ये कोल्ड ब्लडेड मर्डर। तो आज हम चर्चा इसी बात को लेकर चल कर रहे हैं कि क्या स्टेन स्वामी की मौत, कौन है उसका जिम्मेदार। आखिर जेल में चौरासी साल के एक बुजुर्ग, एक सामाजिक कार्यकर्ता को फंसाकर जेल में बंद किया गया और रखा गया। क्या ये पूरी कहानी यही है, क्या इसके पीछे और कहानी है? सबसे पहले हम प्रोफेसर डेजी नारायण से बातचीत शुरू करेंगे। आप इस पूरे मामले को किस तरह से देख रही हैं?
फादर स्टैन स्वामी कल भोर रात्रि में हमें छोड़कर चले गए और फादर स्टैन स्वामी बिल्कुल जिसको कहते हैं निर्दोष थे।
हम्म
इसको हम कई तरह से देख सकते हैं। ये कस्टोडियल डेथ का मामला है
हम्म हम्म
या स्टेट डेथ भी हम कह सकते हैं। Father Stan Swamy human rights activist थे, पीयूसीएल jharkhand के भी सदस्य थे। फादर जोस और हम पीयूसीएल बिहार से जुड़े हुए हैं और इसलिए इस केस को हम लोग थ्रू आउट इस केस को हम लोग फॉलो करते रहे। फादर स्टैन स्वामी पर कई दफा हमला हुआ,
हम्म
इनका घर भी सर्च किया गया, कई दफा अरेस्ट की धमकी दी गई और अंत में उन्हें अरेस्ट कर ही लिया गया। और उसके पहले हमारे और भी साथी, पीयूसीएल के भी कुछ हमारे साथी, ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट, लेखक, कवि, ये सभी अरेस्टेड हो चुके थे। पीयूसीएल एक ऐसा, हम अगर कहें, संगठन है या एक मूवमेंट है जिसकी शुरुआत उन्नीस सौ छिहत्तर में
हम्म
जयप्रकाश नारायण के द्वारा, जस्टिस ताराकुंडे के द्वारा, जस्टिस कृष्णा अय्यर के द्वारा और उस समय के अनेक जो हमारे इंटेलेक्चुअल्स थे, एक्टिविस्ट थे, उनके द्वारा शुरू किया गया था। क्रमशः एक गलतफहमी इस देश में फैलाया गया कि पीयूसीएल लेफ्ट ऑर्गेनाइजेशन है पहले, और उसके बाद कहा गया कि ये माओवादी संगठन है।
संगठन जी।
और पीयूसीएल से अक्सर आज के दिन में बहुत सारे लोग अलग रहने का प्रयास करते हैं। बहुत सारे हमारे एक्टिविस्ट जो अरेस्टेड हुए, जब हम लोग यहां पर छानबीन करते थे बिहार में, तो हमें पुलिस के आला अधिकारी कहते थे कि पीयूसीएल तो एक्सट्रीमिस्ट का एक ऑर्गेनाइजेशन हो चुका है।
हम्म
और फादर स्टैन स्वामी को भी माओवादी कहा गया। माओइस्ट कोऑर्डिनेशन कमेटी के साथ इनका पत्रचार का किया जाता था, यह भी कहा गया। इनके कंप्यूटर में कुछ गलत, यानी हैकिंग करते हुए कुछ गलत इंफॉर्मेशन भी डाल दिए गए। और इस प्रकार से एक व्यक्ति जो निरंतर पचास साल से आदिवासियों के बीच काम कर रहे थे, तमिलनाडु से आए, जमशेदपुर में रहे, वहीं वो थीसिस भी अपना कर रहे थे, वहीं से चाईबासा आ गए और झारखंड के अलग अलग जगहों पर वो घूमते रहे।
वही पूरा किया जी।
और सही पूछे तो हमारे जनजाति आदिवासियों के लिए तो मसीहा थे। और जिन दिनों कॉरपोरेट्स के द्वारा, प्राइवेट कंपनीज के द्वारा आदिवासियों का जमीन छीनने का प्रयास हुआ, बहुत सफलता भी उन्हें मिला, बहुत बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स वो लाए डेवलपमेंट के नाम पर, जिसमें आदिवासी बेस्थापित विस्थापित हुए और जब उन्होंने विरोध किया तो उन्हें जेल डाल दिया गया। फादर स्टैन स्वामी हमेशा उनके बगल में खड़े रहते थे। उन्होंने लैंड एक्विजिशन का विरोध किया। जो जेल चले गए थे आदिवासी, उनका केस वो लड़े और इसलिए जो सरकारें हैं वो उनसे शायद शायद क्या वो डरने लगे। और आज एक चौरासी साल के व्यक्ति से
हम्म हम्म
ये सरकार जो कहता है अपने आप को कि वो इतना मजबूत सरकार है दिल्ली में, वो इतना डर गया कि वो स्टैन स्वामी को बेल नहीं देना चाहा। उनकी बेल मूव किए गए। कल जब उनकी मौत हुई तो उस समय सुनवाई चल रहा था उनके बेल पर।
चल रही है। हम्म
और जैसा कि रविरंजन साहब ने कहा, पार्किंसन का डिजीज हो गया था उनको,
हम्म हम्म हम्म
और उन्होंने खुद कहा है कि जब हमें जेल ले जाया गया हम बिल्कुल स्वस्थ थे, हम चलकर जेल गए, लेकिन वहां की स्थिति जो है जेल की, जिस पर एक बहुत बृहद विश्लेषण होना चाहिए, स्टडी होनी चाहिए, कि धीरे धीरे वो अस्वस्थ होते चले गए। पार्किंसन के डिजीज से सफर करने लगे तो पानी जल तक नहीं पी पाते थे, इसलिए वो चाहते थे कि उनको एक स्ट्रॉ मिल जाए।
मिल जाए।
एन आई ए ने कहा कि वो स्ट्रॉ भी हम नहीं देंगे, उसके लिए भी जुडिशरी को इंटरवीन करना पड़ा। आप समझ सकते हैं कि इसे हम लार्जेस्ट डेमोक्रेसी कहते हैं।
ये प्रोफेसर नारायण जो कह रही हैं, निश्चित रूप से स्टेन स्वामी की मौत एक दुखद मौत उनकी हुई, लेकिन कई गंभीर सवाल खड़े होते हैं। फादर जोश हमारे साथ हैं। सबसे पहले तो ये आखिर एन आई ए ने या इस सरकार ने स्टेन स्वामी को टारगेट पे क्यों लिया? कई बार ये भी आरोप लगते हैं, ये कहे गए, ये ये बात कही गई कि धर्मांतरण के काम में भी स्टेन स्वामी लगे हुए थे और इसलिए ये जो आर एस एस है या और भी जो इस सरकार के पीछे जो शक्तियां काम करती हैं वो सब उनको टारगेट करना चाहती थी। फादर जोश उनके साथ उन्होंने उनको देखा है, समझा है। आपको क्या लगता है स्टेन स्वामी जो एक मानवाधिकार के कार्यकर्ता के रूप में आदिवासियों के सवाल को लेकर, और वो इतने सालों तक, पचास साल तक उनका उनका आपको लगता है कि नहीं, मैं मैं आपका सवाल यही मेरा रहेगा कि आखिर उनको टारगेट क्यों किया गया, आपको क्या लगता है?
क्योंकि हम्म
सबसे पहले मैं यह बोलना चाहूँगा कि मैं फादर स्टैन स्वामी को बहुत सालों से जानता हूँ।
जी
अस्सी के बाद जब वे बेंगलुरु में थे, कुछ किताबें लिखी, कुछ लेख लिखे थे, उसको पढ़ करके उसके भी काफ़ी आलोचना हुई थी देश भर में। और उसी समय से हम लोग जानते हैं इनको और हमेशा एक प्रेरणा का स्रोत बन कर रहे थे। और इनका जीवन सिंपल थिंकिंग एंड ना simple living and high thinking, उसी संक्षेप में उसी तरह बोल सकते हैं, क्योंकि इनका वो सरल जीवन बिताते थे और ह्यूमन राइट्स के प्रति हमेशा ट्वेंटी फोर आवर्स थ्री मैंने पूरा अपने शुरू से लेकर के अभी तक अपना जीवन न्योछावर किए उसके लिए।
जी जी जी
क्योंकि उनकी पढ़ाई हुई थी वहाँ एक्स एल आर आई जैसे बड़े बड़े संस्था है, इंस्टीट्यूशन इंस्टीट्यूशन है, उसका प्रोफेसर बनने के बेंगलुरु में, और एक्स एल आर आई जैसे इंस्टीट्यूशन का भी प्रोफेसर बनाने के लिए ही उनकी
हाँ, बेंगलुरु में जी, एक्सल आर जमशेदपुर में जी,
थे तो तमिलनाडु के वैसे।
पढ़ाई हुई थी।
हम्म हम्म
हाँ, और यीशु समाजी बन गए और हम लोगों का जो जामशेदपुर प्रोविंस बोलते हैं और उसी में यीशु समाजी के रूप में आए और उसी समय से पढ़ाई करके इसी में जो क्योंकि काफ़ी है इंटेलेक्चुअली काफ़ी तेज है और इसलिए उसी में वो लोग चाह रहे थे कि उसी में प्रोफेसर बनाने के लिए।
हम्म हम्म हम्म
हाँ, लेकिन वो सब छोड़ करके उन्हें बहुत जो गरीबों के प्रति और उनके राइट्स के प्रति कुछ करने का निर्णय किया और उसके समाज के लिए पूर्ण रूप से समर्पित रहा।
समाज सेवा का काम है, हाँ, उसमें लगे हुए हैं बिल्कुल। झारखंड में जी।
अभी इसी में है कि आपने जो सवाल पूछा इनको क्यों टारगेट किया गया है, मेरा जैसे कि आप लोग जानते हैं कितने जो उन्हीं के कहने अनुसार करीब पंद्रह सौ आदिवासी युवा लोगों को
झूठे केस में जी
टेररिस्ट टेररिज्म के नाम पर फंसा करके, निर्दोष युवकों को फंसा करके जेल में डाले हुए हैं पिछले कई सालों से, वो सड़ रहे हैं और उन्हीं को बाहर निकालने के लिए, उनको न्याय दिलाने के लिए प्रयास कर रहे थे।
जेल में बंद है, बिल्कुल वो लड़ रहे
एक मुख्य काम उनका वही था।
जी
और और भी जो ज़मीन के मुद्दे को लेकर के काम कर रहा था आदिवासियों के बीच में, और इसलिए अभी कि इस तरह का जो भी आवाज़ उठाया और उनको एम्पावर, क्या बोलते हैं, जो आदिवासियों को सशक्त किया अपनी आवाज़ बुलंद करने के लिए, स्वाभाविक था कि इनको टारगेट बनाना था।
किया, उनको टारगेट किया गया।
और
आ, मैं अपने दर्शकों को एक बार बताते चलता हूं कि ये Vimarsh Newslive पर फेसबुक लाइव से आप जुड़ गए हैं। हम लोग बातचीत कर रहे हैं समाज सेवी एक्टिविस्ट स्टेन स्वामी की मौत के बाद बहस जो छिड़ी है पूरे देश में और उस पर जो चर्चा चल रही है, हम लोग उसी बात पर आज कर रहे हैं। कई लोग हमारे साथ जुड़ गए हैं। फ्रैंक कृष्णर, अभी उन्होंने एक लिखा है फ्रैंक साहब ने, it's story state of affairs and systematic flow in our justice system. आप फ्रैंक साहब, आप हमारे कार्यक्रम से जुड़ गए हैं और आपने महत्वपूर्ण विचार आप दे रहे हैं। फेसबुक अपने फेसबुक लाइव से आप भी जुड़िए और आप एक अगर कोई विचार हैं तो आप भी अपने कमेंट बॉक्स में अपना कमेंट लिखिए। डेजी नारायण जी की ओर हम बढ़ेंगे इस बात को और आगे बढ़ाते हुए कि एक बात तो थी कि वो पिछले पचास सालों से ऐसे सवालों को लेकर खड़ा खड़े थे कि सरकार को कहीं ना कहीं उससे परेशानी थी। जिस तरह से झूठे मुकदमे में लोगों को फंसाया गया, नौजवानों को फंसाकर उसमें जेल में बंद रखा गया, खासतौर पे रांची और झारखंड इलाके में जमीन कब्जा करने की और सरकारी तौर पर भी और निजी तौर पर भी, बांधों के नाम पर, विकास के नाम पर, उत्खनन के नाम पर आदिवासियों के जमीन कब्जा करने की जो साजिश चल रही थी उसके खिलाफ स्टेन स्वामी खड़े हो गए और एक मजबूत ताकत वो बनकर उभर गए और यही कारण हुआ कि उनको टारगेट। आपको लगता है कि स्टेन स्वामी को जानबूझ के फंसाया गया टारगेट करके?
आ, बिल्कुल। आ, स्टैन स्वामी को तो निश्चित रूप से फंसाया गया है और कम से कम इतना संवेदनशील इस सरकार को होना चाहिए था कि इतने बुजुर्ग एक व्यक्ति को आप देश के दुश्मन मानकर बैठे, देशद्रोह के मामले में उनको आप फंसाना चाह चाहें और यहाँ तक कह गया, कहा दिया गया कि शायद ये प्राइम मिनिस्टर का भी जान का जो खतरा है वो स्टैन स्वामी के।
thank you. हम्म हम्म हाँ, उसमें उसमें फंसाया।
स्टैन स्वामी सीधा खड़े नहीं हो पाते थे जेल में, और बार बार बेल का जो पिटिशन है वो रिजेक्टेड होता रहा। इसके साथ दो बातें हम यहाँ पर कहना चाहेंगे। ये भीमा कोरेगांव के बारे में और एल्गार परिषद के बारे में आपने कहा भी, और उसके बाद तुरंत बाद बहुत सारे लोग जगह जगह भारतवर्ष में पिक्ड अप हो गए, और इस सरकार ने एक नया शब्दावली, एक तरह से नया शब्द उसने गढ़ा और कहा कि वो अर्बन नक्सल्स हैं।
गढ़ अर्बन नक्सल है, बिल्कुल।
हमने एक दफ़ा पूछा भी था कि नक्सलाइट का या नक्सल्स का क्या परिभाषा है, आपके जहन में क्या परिभाषा है? तो एक एक छोटा सा हम ये इस इंसिडेंट से अलग होते हुए कहना चाहेंगे कि एक पादरी जो थे वो आसपास के गरीब लोगों को खिलाया करते थे।
हम्म हम्म
जब तक वो खिलाते रहे तब तक वो मानवीय थे, वो पादरी थे, वो धार्मिक थे, वो अच्छे व्यक्ति थे।
हम्म
धीरे धीरे उस पादरी ने लोगों के मन में कुछ प्रश्न भी डाला और लोग सवाल पूछने लगे, और रातें रात जो पादरी थे, अच्छे आदमी थे, भले आदमी थे, वो कम्युनिस्ट हो गए।
कम्युनिस्ट हो गए,
इसमें दो बातें हैं, मैंने कम्युनिस्ट होना ही खराब होना,
हम्म
भला नहीं होना, ये सारी बातें इसकी ओर एक तरह से इशारा इशारा कर रही है।
इशारा कर रहे हैं,
आपने जो कहा धर्म परिवर्तन, ये बोगी बड़ा पुराना है, इसको बार बार रेज किया जाता है। आपको याद होगा स्टाइन्स नाम था ना उनका फादर, जो उड़ीसा में जिनके जिनके पूरे लगभग परिवार को ही बच्चों
या कंडमाल
हाँ हाँ जला दिया।
सहित जिनको जला दिया गया। तो ये हमले होते रहे हैं और अभी भी हो रहे हैं और बिहार में भी हो रहा है।
हम्म
हाँ, हमारा जो न्यूज़ मीडिया है वो ऐसा बिक चुका है कि ऐसे सारे न्यूज़ वो सामने नहीं लाते, लेकिन चर्चेस पर अटैक हो रहे हैं, मस्जिदों पर अटैक हो रहे हैं।
ऐसे सवालों को उठाते हो रहे।
या
अभी समस्तीपुर में कुछ इस तरह की घटना घट गई, भागलपुर में घट गई, जिसमें इमाम साहब जो उस मस्जिद के थे वो मर गए एक्सप्लोजन में। तो ये घटनाएं फिर से उभारा जा रहा है और धर्म को एक इशू बनाया जा रहा है, जिससे कि लोगों के बीच जो फूट है वो फूट और भी मजबूत हो।
दर्शकों को एक बार फिर हम बताते चलें जो जो अब जुड़ रहे हैं उनको कि Vimarsh Newslive पर अभी हम लोग फादर स्टेन स्वामी की मौत और उस पर हम लोग चर्चा कर रहे हैं। लेकिन इस बीच कुछ बहुत अच्छे कमेंट्स प्रोफेसर डेजी नारायण के लिए उनकी जान पहचान के हैं। प्लेखा न्यू प्लेखा न्यू शेखर वो लिख रही हैं, डॉक्टर डेजी नारायण मैम को मेरा प्रणाम, और वो लिखती हैं कि I am very happy to see you after a long time ma'am. Plekha new ने आपके लिए लिखा है। और और इसी तरह से फ्रैंक साहब फिर लिखते हैं, स्टेन स्वामी ने आदिवासी समाज के हित में, डेमोक्रेसी के हित में, सामाजिक न्याय के लिए एक बेमिसाल प्रतीक और एक अमर प्रतीक वो रहेंगे। ये तो इस तरह के कमेंट आपका हमें मिल रहा है और हम बहुत खुश हैं कि आप हमारे इस कार्यक्रम के साथ जुड़ गए हैं। अगर आपके कोई महत्वपूर्ण विचार हैं तो अपने कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। फादर जोश से हम बातचीत को और आगे बढ़ाते हैं। चूँकि ये डॉक्टर स्टेन स्वामी को लेकर जो देश में जो चर्चा, आप सोचिए चौरासी साल का एक बुजुर्ग जो ठीक से खड़ा नहीं हो पा रहा है, उसे आतंकवाद के केस में फंसाएंगे? आप ऐसे व्यक्ति को कहेंगे कि वो प्रधानमंत्री की हत्या कर सकता है या उस व्यक्ति से देश को खतरा है, वो देश पर हमला की साजिश रच रहा है, ये ये सवाल करके और ऐसे व्यक्ति को फंसाकर और जेल में उनकी मौत हो जाती है। जिस दिन उनकी सुनवाई होनी थी तो जज को ये बताया गया, वो उन्होंने पूछा कि वो कहाँ है, तो ये बताया गया कि उनकी मौत हो गई। ये दुखद मौत हुई फा, फादर के उसको लेकर बिहार के कई ज़िलों में, कल भी हमने देखा कि बिहार के कई ज़िलों से लोगों ने अपनी प्रतिक्रिया भेजी, लोगों ने आक्रोश जताया, लोगों ने उनको श्रद्धांजलि दी। आपको लगता है स्टेन स्वामी के जाने के बाद वो जो काम वो कर रहे थे उसको असर पड़ेगा, वो वो थमेगा, वो कमज़ोर पड़ेगा?
देखिए, स्टैंड ये तो बहुत बड़ा लॉस है हम लोगों के लिए, पूरे हम लोगों के जो मानव मानवाधिकार पर विश्वास करने वाले लोग हैं, जो आ, ऐसे लोगों के लिए जो डेमोक्रेसी और हमारे संविधान पर विश्वास करने वाले लोगों के लिए बहुत बड़ा एक लॉस है।
हम्म हम्म ठीक
लेकिन हम लोग, मेरा विश्वास है कि फादर अभी अभी तो चले गए, लेकिन एक प्रेरणा बन करके
हम्म
सिंबल बन गए।
एक प्रतीकात्मक रूप से हम लोगों के बीच में, हमारे हृदय में, हमारे पूरे देश में, विशेष करके जो एक्टिविस्ट लोग हैं जो इसी पर लगे हुए हैं, जो संविधान डेमोक्रेसी के लिए काम कर रहे हैं, उनके दिल में रहेंगे और पूरे पूरे देश में एक प्रेरणा बन करके ऐसे लोगों के लिए, देश के लिए रहेंगे।
रहेंगे,
एक बात।
लेकिन जी हम्म
और दूसरी बात है कि मेरा विचार है कि इसके चलते एक एक स्टैन स्वामी के जगह पर हमको लग रहा है कि सैकड़ों स्टैन स्वामी निकलेंगे इससे।
हम्म हम्म हम्म।
और अभी जिस तरह का जो स्थिति है हम लोगों के देश में, और इसका जवाब देंगे। हाँ हाँ
लेकिन फादर फादर एक एक और सवाल है, माने ये क्या कि ईसाई मिशनरियों को खास तौर पे आदिवासी इलाकों में, आप देख लीजिए साउथ इंडिया में पूरा, बिहार में भी, मतलब बिहार के दक्षिणी इलाके में जो अब झारखंड हो गया उस इलाके में, और जहाँ जहाँ आदिवासी हैं वहाँ जहाँ भी ईसाई मिशनरियाँ एक्टिव हैं उन पर ये सीधे सीधे आरोप लगता है कि वो धर्मांतरण करा रहे हैं या कुछ इस तरह की एक्टिविटी में लगे हैं और यही करके उनको परेशान किया जा रहा है। आपको लगा ये परेशानी आप लोग झेल रहे हैं?
देखिए, इस तरह की बात मदर तेरेसा के बारे में, स्टैन स्वामी के बारे में, इस तरह की जो भी समाज के लिए कुछ करना चाहते हैं उन लोगों पर इस तरह का इल्ज़ाम होगा और हम लोग मान करके चलते हैं।
कर रहे हैं जी।
स्टैन स्वामी भी इसी को मान करके चलते थे कि कई तरह के उन उन पर इल्ज़ाम होगा और उनको जो स्टैंड लिए हुए हैं गरीब के लिए, आदिवासी के लिए, मानवाधिकार के लिए जो आ, जो स्टैंड उन्होंने लिया उसके लिए उनको कीमत चुकाना पड़ेगा, उनको मालूम था।
ओ, इसके पीछे
इसलिए वो उनके निकलने आ, उनके अरेस्ट के पहले ही उन्होंने कहा भी था हम उसके लिए तैयार है, बोले
हम्म
हम्म हम्म
ये एक प्रोसेस है उन्होंने कहा,
हाँ कि जो भी कीमत चुकाना है उसके लिए हम तैयार हैं बोले हैं। इसलिए उसे और उसी तरह है, इल्ज़ाम कुछ भी होगा, जो समर्पित है अपने देश के लिए, अपने देश के प्रति, मानव अधिकार के प्रति और डेमोक्रेसी के प्रति जो समर्पित है वो लोग कहीं
हम्म
संविधान के
झुकेगा नहीं, झुकेगा नहीं, उसको आगे बढ़ेंगे ही, कोई भी इल्ज़ाम हो कुछ भी हो।
हम्म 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 बिल्कुल। अब ऐसे जैसे पी you C L में आप आप पी you C L में रही हैं और सक्रिय रही हैं, पी you C L को भी टारगेट किया जाता है और इस तरह के तमाम संगठनों को टारगेट किया जाता है और अभी जो पिछले कुछ सालों से ये और थोड़ा बढ़ गया है।
अध्यक्ष हैं अभी बिहार के। हम जी जी
आपको लगता है कि ये लड़ाई कमज़ोर होगी ऐसे ऐसे एक्टिविटी से, या फिर और आप मजबूती से आगे आए?
एक थोड़ा सा वापस जाना चाहेंगे कि ट्राइबल एरियाज़ में अक्सर कहा जाता है कि क्रिश्चियंस जो हैं वो आ, मौका का फ़ायदा उठाते हुए अपने धर्म का प्रचार प्रसार कर रहे हैं।
जी। हम्म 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 कर रहे हैं जी।
आपको और दर्शकों को हम खास तौर पे ये बताना चाहेंगे कि ट्राइबल्स जो हैं वो हिंदूज़ नहीं थे।
हम्म हम्म हम्म
अगर वनवासी आश्रम या बहुत सारे ऐसे जो आश्रम्स हैं, अगर वो हैं जंगली इलाकों में, जंगल के क्षेत्र में, तो वो भी अपने धर्म का प्रचार प्रसार कर रहे हैं। तो उस समय हम दोषारोपण नहीं करते हैं कि वो हिंदू धर्म का प्रचार प्रसार हो रहा है, जबकि ट्राइबल्स के अक्सर आप देखेंगे कि उनका अपना धर्म होता है, अपना रिलीजन होता है।
हम्म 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 जी। हम्म हम्म
इसलिए क्रिश्चियनिटी को ही क्यों, इस्लाम को ही क्यों हम टारगेट करें। और जो सवाल आपने किया, यू ए पी ए जो है, अनलॉफुल एक्टिविटीज़ प्रिवेंशन एक्ट, ये तो काला कानून है, ड्रैकोनियन लॉ है। और इसके पहले भी मान लीजिए मीसा हुआ करता था, टाडा हुआ करता था, यू ए पी ए है। और अगर यू ए पी ए में देखें, आज भी फादर स्टैन स्वामी तो एक एग्जाम्पल है, लेकिन बच्चों को अरेस्ट किया जा रहा है, स्टूडेंट्स को अरेस्ट किया जा रहा है अंडर यू ए पी ए। अभी जो तीन हमारे छोटे छोटे साथी यंग जो मेंबर्स हैं वो छुटे जिस तरह से, जो हम लोग सोच नहीं पा रहे थे, ये simply because Delhi high court ने इतना स्ट्रांगली इंटरवीन की, की इसमें कि वो निकल गए हैं जेल से।
हाँ, अभी अभी हाल में उनको जमानत जी।
और अभी कल बशीर साहब के बारे में सुन रहे थे जो कश्मीर से आए थे और गुजरात में ट्रेनिंग लेना चाहते थे पोस्ट कैंसर केयर का, उनको किस तरह से एक टेररिस्ट करते हुए जेल में डाल दिया गया under the very same act, और वर्षों तक वो वो जेल में रहे।
हाँ, असम असम में अभी हाल में छोड़े जी, छूट गया जी, गोगोई जी।
और असम में हाल में जो छूटे, हाँ गोगोई जो छूटे जिस तरह से, तो ये लगातार चलेगा। और अगर आप जैसे P U C L, national P U C L ने एक स्टडी की है कि यू ए पी ए के केसेस जो मान लीजिए दो हज़ार आठ से लेकर दो हज़ार चौदह के बीच जितने थे, उससे लगभग ढाई गुना निश्चित रूप से बढ़ गया है, तीन गुना अगर नहीं, चौदह से लेकर आज मान लीजिए बीस, इक्कीस को छोड़ दें, बीस तक में वो बढ़ गया है। और इसमें सबसे दिक्कत की जो बा, बात है इसमें, ये जस्टिस लोकुर बार बार इसको पॉइंट आउट करते हैं, बहुत ह्यूमैनिटेरियन जज हुआ करते थे सुप्रीम कोर्ट के, जिन्होंने दो दिन पहले एक परिचर्चा में इस बात को उन्होंने रखा कि अगर मान लीजिए इनको हम छुड़वा भी लेते हैं, निकल भी आते हैं यू ए पी ए से, समाज में वो एक्लेमेटाइज कैसे होंगे?
हम्म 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 कैसे होंगे जी, ये बहुत
उनको तो हर कोई टेररिस्ट ही कहेगा, चाहे जितना आप उनको छुड़वा लें। इसलिए इस केस के खिलाफ एक तो नंबर वन विरोधी जो कॉन्स्टिट्यूशन के समर्थक है, देश के संविधान को मानते हैं, डेमोक्रेसी के मूल्य को महत्वपूर्ण महत्व देते हैं, उस उस तरह के फाइटर्स कभी कम नहीं होंगे, हमेशा रहेंगे। और ये देश अगर डेमोक्रेसी है, लार्जेस्ट डेमोक्रेसी है, तो वो सरकार के चलते नहीं है। हमारी ये जो एक अनपढ़ जमात भी है और अधपड़ा हुआ जमात भी है, वो जिस तरह से ज़रूरत पड़ने पर अपने अधिकार के लिए आवाज़ उठाते रहा है, वो इस देश को बचाएगा। और फाइटर्स की कमी कभी नहीं होगी।
बचाएगा बिल्कुल। नहीं,
और हमारे जैसे जो संगठन है, पी यू सी एल जैसा जो संगठन है, वो निरंतर हम लोग प्रयास करेंगे कि ड्रैकोनियन लॉज के खिलाफ हम आवाज़ उठाएं। और इसके बाद फादर स्टैन स्वामी के बारे में जैसे फादर जोस ने कहा कि आज समय नहीं है कि हम कॉन्डोलेंस करें, आज समय है कि हम उसको उनको एक प्रेरणा के तौर पर देखें, स्रोत के रूप में देखें, और आगे यू ए पी ए पर बहस चले इस पूरे देश में।
स्रोत मान के, हाँ देखिए।
जितने लोग अरेस्टेड हुए हैं अलग अलग जेल्स में, आप समझ सकते होंगे कि कितनों का जीवन दस साल, पंद्रह साल, बीस साल अगर जेल में कट जाता है तो वो जीवित नहीं रहता जब वो निकल कर आता है।
हम्म
इसलिए इस लॉ को ख़त्म करना ये बहुत बहुत ज़रूरी है।
जरूरी। निश्चित रूप से ऐसे हजारों लोग हैं जो भारत के जेलों में कहीं ना कहीं बंद हैं और जो जिनकी पूरी ज़िंदगी बर्बाद हो गई है। आप देखिए, कल ही एक व्यक्ति जो है मुस्लिम साथी, वो जो छूट कर आए और उन्होंने कहा कि हमारी तो पूरी लाइफ खराब हो गई और अब हम लोग एक जिंदा लाश की तरह हैं।
हाँ, शायद इक्कीस या बाईस साल तक उनको हाँ जेल डाल दिया गया।
तो इक्कीस बाईस तक वो जेल में रहे। तो इस तरह से जेल से छुटकर जो छूट गए उनकी तो कहिए कि उनका भाग्य है, लेकिन जो लोग अभी भी बंद हैं और उनको ऐसे मुश्किल में डाल दिया गया है कि उनकी कोई पैरवी करने वाला, क्योंकि जब आतंकवादी का एक उन पर जो लग जाता है आरोप, तो बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो उनकी पैरवी करने के लिए, उनकी जमानत लेने के लिए भी लोग खड़े नहीं होते हैं। ये एक बड़ी गंभीर समस्या है। ऐसे सवालों को लेकर स्टेन स्वामी पचास सालों तक लड़ते रहे, लेकिन वो आंदोलन रुकेगा नहीं। कई लोग कमेंट लिख रहे हैं, एक बहुत महत्वपूर्ण कमेंट अभी हमारे पास आया, प्लेखानो ने दोबारा लिखा कि स्टेन स्वामी को बहुत नमन है, लेकिन दीपक रंजीत ने गंभीर बातचीत की। उन्होंने कहा यह सत्ता प्रायोजित हत्या है, जो व्यक्ति पानी का ग्लास अपने हाथ से उठाने में असमर्थ हो उस पर इतने संगीन धाराएं लगाना अलोकतांत्रिक कार्रवाई थी। और मनीलाल लिखते हैं, फादर की मौत सीधे राज्य प्रायोजित हत्या है। निश्चित रूप से कई लोग लिख रहे हैं कि यह हत्या है। और कल भी गया के प्रेम नगर में बाराचट्टी के इलाकों में जिन लोगों ने हमसे बातचीत की और सीधे हमें अपना वीडियो बनाकर भेजा Vimarshnewslive पर, उन्होंने कहा कि यह हत्या है, ये उनकी मौत नहीं हुई है, इस साजिश के तहत उनकी हत्या की गई है। तो स्टेन स्वामी का सवाल देश में एक गंभीर चर्चा तो छिड़ी गई है, उन्होंने जो राह दिखाया है उस राह पर चलने के लिए बहुत लोग तैयार हैं। अभी फादर जोश कह ही रहे थे कि यह लड़ाई रुकेगी नहीं, बहुत आगे बढ़ेगी। फादर जोश, आपको लगता है स्टेन स्वामी ने जो काम शुरू किए, और आप तो कह रहे हैं कि यह लड़ाई चलेगी, लेकिन आपको ये समर्थन कैसे मिलेगा, कहाँ मिलेगा? हाँ, एक बात और महत्वपूर्ण बात जो मैं कहते चलता हूँ कि जरूर कल आप देखें, दो दिन पहले मोहन भागवत ने अपने सवाल में वो कहा कि ये हिंदू और मुस्लिम अलग अलग नहीं है और सब एक हैं और सभी मिलकर साथ बढ़ेंगे, और जो लिंचिंग करते हैं वो आतताई हैं, आतंकी हैं ये। लेकिन ये उनके विचार में जो बदलाव आया है, क्या ये लगता है कि ये लड़ाई इसको और समर्थन मिलेगा और आर एस एस के उसमें जो बदलाव आया है उसका एक कारण कारण के कारण के रूप में आप देख रहे हैं इसको?
कि मेरा विचार है कि पॉलिटिकल स्टेटमेंट्स नेता लोग करते हैं, उसी पर हम लोग ज़्यादा चर्चा करने से फ़ायदा नहीं है।
नहीं जाना।
और ठीक विपरीत स्टेटमेंट उन्हीं के दल के दूसरे लोग करते हैं।
हाँ, वही ना, उसको दूसरे लोग काट रहे हैं और इसी पर ये बहस चल ही रहा है, तो उसी पर बोलने से फ़ायदा नहीं है।
करते हैं जी।
मेरा विचार से सबसे सबसे गंभीर बात यही है कि हमारे जो देश के जो लोकतांत्रिक संस्थाएं हैं, इंस्टीट्यूशंस हैं, उसकी स्थिति क्या है।
हम्म हम्म
जुडिशरी है, आपको या नहीं है, जैसे जो इंस्टीट्यूशंस है, सारे जो वो प्रयत्न जो इसकी स्थिति क्या है, इसको एक दूसरों पर अपना बदला लेने का या इस तरह हथियार के रूप में इस्तेमाल कर रहे हैं।
हम्म हम्म और सब ऐसे हथियार के तौर पर वो करते हैं।
दूसरों को जो वॉइस है, जो आवाज़ है, गरीबों की आवाज़ है, दबे कुचले लोगों की आवाज़ वो उठाने नहीं दे रहा है, और ताकि उसके लिए इन लोगों को उनकी आवाज़ को दबा दबा करके उनको आप अरेस्ट कर रहे हैं।
हम्म
और इसलिए हम लोग जानते हैं वो सोलह लोग जो अरेस्ट किए गए हैं, अभी भी जो बाकी लोग जो जेल में है साथी लोग, उनका भी स्थिति बहुत ख़राब है वास्तव में, और वो भी निर्दोष लोग हैं।
हम्म हम्म हम्म
जहाँ तक पूरी जो जानकारी हम लोगों को है, जिस तरह से फादर स्टैन स्वामी निर्दोष है, वो लोग भी निर्दोष है। अब है कि तो गंभीर रूप से इसी पर हम लोगों को सोचने की और अपना जवाब देने की ज़रूरत है, रिस्पॉन्स करने की ज़रूरत है। एक मुख्य बात तो मुझे लग रहा है इसी में, एक एक how can we bring in a certain unity, ये एक ऐसा अवसर है जहाँ पर हम लोग एक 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 सूत्र एक एक साथ हो करके हम लोग एक सिनर्जी क्रिएट करें, एक यूनिटी क्रिएट करें, ताकि हम लोग इस तरह के जो जो शोषण है, जो अन्याय है, उसके उसके खिलाफ में हम लोग सही रूप से जवाब दे सके, लोकतांत्रिक रूप से जवाब दे सके।
हम्म हम्म एक हो सकते हैं, मतलब एक संगठित वो कर सकते उसके खिलाफ। जी।
ये एक बात। दूसरी एक बात भी मैं बोलना चाहूँगा, हो सकता है थोड़ा अलग हो। जैसे फादर स्टैन का जीवन एक अभी तक जो हुआ है एक अच्छे एक धर्म संगी के रूप में ही हुआ है। धर्म संगी है, जेसुइट ऑर्डर में वे धर्म संगी थे।
हम्म हम्म हम्म
लोग बोलते हैं ना धर्म ये सब बेकार है, क्या है, वो कुछ नहीं कर सकता है, ये तो समाज के खिलाफ में है, कई तरह के आरोप है धर्म पर। लेकिन ये फादर स्टैन का जीवन एक पक्का उदाहरण है कि धर्म से हम क्या कर सकते हैं, किस तरह धर्म को हम लोग समाज की सेवा के लिए, देश की सेवा के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। और क्योंकि उसी धर्म के प्रति उनके समर्पण के कारण ही उनके जो लोगों के प्रति, उनके उनके ऊपर चल रहे अन्याय के प्रति उनका आ, काम शुरू किया।
हम्म हम्म
इसलिए सो बेसिकली एक जेसुइट बन करके, एक धर्मसंघी बन करके उन्होंने इस तरह के मुद्दों को लेकर के काम किया, एक पक्का उदाहरण और प्रेरणाजनक काम हुआ है। और यही हम लोगों के लिए एक नमूना भी है।
हम्म
इसलिए धर्म संगी धर्म संगी बन करके भी हम लोग बहुत कुछ सही रूप में कर सकते हैं समाज के लिए, लोकतंत्र के लिए, देश के लिए।
कर सकते। तो चलिए इस बातचीत को हम अब समापन की ओर ले चलेंगे। एक अंतिम कमेंट की तरफ प्रोफेसर डेजी नारायण से हम लेंगे कि अब स्टेन स्वामी की मौत तो हो गई, लेकिन ऐसे लोग, ऐसे सवाल को और मजबूत करने के लिए संगठनों को और किस तरह से संगठित हुआ जाए और किस तरह से इस लड़ाई को आगे बढ़ाया जाए, इसके लिए क्या कुछ करना जरूरी है। एक सीधा आपसे वो अंतिम कमेंट की तरफ।
Um, बहुत सारे प्रश्न जो है जो पहले से पी यू सी एल के माध्यम से हम लोग उठाते रहे हैं, um, जैसे सेडिशन का जो मामला है, सेडिशन का जो लॉज है वो कब का वो लॉ सब बना हुआ है। किसी को अभी हम अगर बातचीत भी कर रहे हैं तो हमको सेडिशन के चार्ज में अंदर डाल दिया जा सकता है। तो वॉइस ऑफ डिसेंट को स्टिफल करने का प्रयास है और डेमोक्रेसी एग्जिस्ट ही करता है वॉइस ऑफ डिसेंट के साथ। अगर कोई आलोचना नहीं करता तो वो डेमोक्रेसी नहीं, वो ऑटोक्रेसी बन जाता है। और बहुत सारे ऐसे संगठन हैं, पी यू सी एल बहुत सारे स्टेट्स में तो हैं ही, इसके अलावा भी बहुत सारे संगठन हैं और लोग हैं जो व्यक्तिगत स्तर पर भी लड़ाई को वो जारी रखे हुए हैं।
जारी रखेगा जी बिल्कुल।
मान लीजिए सु, सुधा भारद्वाज भी अरेस्टेड हैं। क्या करती थी? ट्राइबल्स के बीच में ट्राइबल्स को न्याय दिलवाती थी। क्योंकि वो न्याय दिलवाती थी छत्तीसगढ़ के ट्राइबल्स को, इसलिए उनको सीधे माओइस्ट सपोर्टर या माओवादी ही कह दिया गया।
हम्म हम्म
तो ऐसे तमाम लोग हैं, तमाम संगठन हैं आज के दिन में देश में। कल के बाद आज हम लोग सब एक दूसरे के साथ बातचीत कर रहे हैं। प्रयास हमारा होगा कि कई चीज़ों को कोर्ट तक हम लोग ले जाएं, सुप्रीम कोर्ट भी और जो स्टेट हाई कोर्ट्स हैं आज के दिन में वो काफ़ी एक्टिव हैं, इसलिए कोर्ट्स में का दरवाज़ा टकटकाना वो तो एक काम होगा ही, और इसके साथ जिसको कहते हैं जन दबाव सरकार के ऊपर भी डालनी होगी कि ऐसे ड्रैकोनियन जो मेजर्स हैं, कानून हैं, प्रोविजंस हैं, उनको डेमोक्रेसी में, डेमोक्रेटिक कंट्री में कम से कम ये सारा चीज़ नहीं होना चाहिए।
हम्म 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 नहीं होना चाहिए।
इसलिए हम समझते हैं स्टैन स्वामी का जो मृत्यु है वो निरर्थक नहीं जाएगा। उन्होंने बहुत बड़े कॉज को सर्व किया है, not by living but by his death.
चलिए, स्टेन स्वामी की मौत के बाद देश में जो चर्चा छिड़ी है, जो बहस छिड़ी है, वो एक एक अपना रूप लेगी, जैसा कि प्रोफेसर डेजी नारायण कह रही हैं, जैसा फादर जोश कह रहे हैं कि ये लड़ाई जाया नहीं जाएगी और इसको अंजाम तक ले जाने की तैयारी है। आ, कुछ कमेंट्स को हम ले लेते हैं और फिर हम अब समापन की ओर चलेंगे, जो कि महत्वपूर्ण कमेंट आ रहे हैं। फ्रैंक कृष्ण ने फिर लिखा, स्टेन स्वामी की गिरफ्तारी बिना पूछताछ किए हुए जेल में रखना और बेल नहीं देना, यह सोशल एक्टिविस्ट के प्रति एक टेरर अभियान है। और फ्रैंक साहब फिर लिखते हैं, Sudha Bharadwaj and others activist, how many days more for them. तो ये सब आपके महत्वपूर्ण विचार आ रहे हैं लगातार। फादर की मौत सीधे राज्य प्रायोजित हत्या है, तो मणिलाल ने पहले लिखा, फ्रैंक साहब बार बार लिख रहे हैं। तो चलिए, आपको बहुत धन्यवाद कि आप हमारे फेसबुक लाइव से जुड़ गए। फादर जोश ने हमें समय दिया, प्रोफेसर डेजी नारायण ने अपने महत्वपूर्ण विचार रखे और हमारे इस कार्यक्रम को खूबसूरत बनाया। आपका बहुत धन्यवाद आप दोनों महत्वपूर्ण अतिथियों का। हम चाहेंगे कि ऐसे विषयों पर चर्चा होती रहे और Vimarsh news live dot com पर हम लोग जुड़ जाएं ऐसे फेसबुक लाइव से और फिर इस तरह के विषयों पर हम लोग चर्चा करते रहें। हमारा ये कार्यक्रम आपको कैसा लगता है, आप हमें अपने कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अभी तक आपने हमारे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब ज़रूर करें। जहां पर ये सब्सक्राइब का लाल बटन है, वहां सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। हम ऐसे महत्वपूर्ण विषयों पर चर्चा बार बार आपके लिए लाते रहेंगे। तो इसी अभी अभी फ़िलहाल इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।
नमस्कार।